नमस्कार दोस्तो, Self Study YouTube चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत हैं दोस्तो, आज की वीडियो के अंदर हम बात करेंगे कि CRPF Head Constable Minister की नई वेकंसी कब तक आएगी और दोस्तो, इसकी प्रिवेस कट ओफ क्या रही थी Head Constable की ठीक है, सभी बाते इस वीडियो के अंदर हम देखने वाले हैं तो वीडियो को अंद तक जरूर देखेगा, चलिए सुरू करते हैं नमस्कार दोस्तो, Self Study YouTube चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है दोस्तो, आज की वीडियो के अंदर हम देखेंगे कि CRPF Head Constable Minister की जो Previous Cut-Off थी, वो क्या रही है और नई वेकंसी अब तक क्यों नहीं आई, क्योंकि क्या था कि CRPF का जो साइकल था ठीक है, वेकंसी जाउट करने का, वो क्या था कि ये परती एक वर्स यानि के हर साल एक नई वेकंसी देते थे, Head Constable के लिए चाहे वो कम थी, या ज़्यादा थी, जितने भी पद थे, ठीक है ये लगतार देते आ रहे थे, लेकिन दोस्तों, पिछली बार जो वेकंसी दोस्तों निकाली गई थी, इनकी तरफ से वो थी 977 की, ठीक है, इसके form आपके 2015-16 के असपास भरे गए थे, ठीक है इसका फिर रिजल्ट जो गोसित किया गया था, वो दोस्तों 2017 के अंदर, ठीक है, सितनबर 2017 में इसका रिजल्ट डाल दिया गया था, उसके अंदर जो भी कैंडिडेट की परिकिरियती, रिटन एक्जाम, फीजिकल, मेडिकल, टाइपिंग, सभी बाते कवर होने के बाद, स दोस्तों 163 के आसपास OBC की कटॉफ थी, ठीक है, ये बात आप ध्यान लकरेगा, बाकी दोस्तों अब बात करेंगे नई वगिंसि की, इसकी नई वेकंसी के बारे में हम क्या बात करेंगे, कि हम क्या करेंगे, इसका पिछला रिकोर्ड च्एक करेंगे, तो हम देखेंगे क लगातार 2016 तक लगातार ये लोग हर साल वेकंसी आउट कर रहे थे ठीक है लेकिन 2016 के बाद कोई नई जानकरी नहीं मिली कोई नई वेकंसी नहीं आई उसी के साथ ASI का भी नोटिफिकेशन ASI स्टेनो का भी नोटिफिकेशन आता था लेकिन दोस्तो ASI की वेकंसी भी 2016 के बाद दोबारा नहीं आई ठीक है लेकिन दोस्तो मैं आपको बता दूँ की अब की बार इसकी नई वेकंसी आने वाली है ये बात आप ध्यान लखिए क्योंकि क्या होता है ये लोग की बार कुछ पता लगा है तो दोस्तो अब की बार कुछ डिपार्टमेंटल जो बंदे है उनसे पता लगा है कनफरमिशन तो मैं इसमें नहीं दे सकता ठीक है लेकिन पता लगा है कि इसकी जल्द ही वेकंसी आने वाली है आउट होने वाली है ये बात आप ध्यान लखिए, इसकी तैयारी अच्छे से करिए, बहुत अच्छा मोगा है आपके लिए, दोस्तो इसमें competition बहुत कम रहता है, क्योंकि इसकी जो typing होती है, वो दोस्तो बहुत कम बंचे पास कर पाते हैं, ठीक है ये बात आप ध्यान लखिएगा, तो उम्मीद है, इसकी दिसंबर के असपास आपकी vacancies नई out कर दी जाएगी, इसके बारे में भी कोई जान करी नहीं है कि कितनी vacancy होगी, लेकिन हाँ इतना ज़रूर बता सकता हूँ कि 25 साल से लेकर 28 साल, 3 साल का reservation जोड कर, ठीक है, OBC के लिए इसमें उम्र, यानि के age रहती है, ठीक है, उसी के साथ 5 साल का reservation center government की तरफ से SCST वालों को दिया जाता है, और OBC को 3 साल का, ये बात आप धार नखियेगा, बागी दोस्तों आपके पास बहुत अच्छे मोके है, CISF head constable minister के vacancies निकली भी है, ठीक है, उसके PhD भी हो चुके है, उसका return exam जल्दी होने वाला है, confirmation तो नहीं सबसे पहले return exam होगा, कभी भी vacancy आ सकती है, CRP कि क्योंकि पिछले 2-3 सालों से इसकी कोई vacancy head constable minister की out नहीं की गई है, ठीक है, इसलिए आपको ये जानकरी देनी आवश्चक थी, जिससे आप अपनी अच्छे से त्यारी कर सके, previous cut-off हमने आपको बता दी, 163 के आसपा 120 की थ था, और उसी के साथ ASI स्टेनो की vacancy आएगी, जैसे ये उसके बारे में कोई confirmation मिलती है, हम उसकी वीडियो आपको तुर्ण तवेलेबल करा देंगे, बाकि दोस्तों इसकी तयारे आप अच्छे से कीजिए, हमारे चैनल पर आपको सामान ये हिंदी, जिसको हिंदी grammar बोलते हैं, ये सबी मिल जाएगी, दिल्ली पुलिस हेड़ कॉस्टरवल मिनिस्ट्रेल के लिए भी, CISF के लिए भी, और किसी अन्य अगजाम के लिए भी, बाकि GK, GK भी महाँ पर आपको मिल जाएगी, और यदि कोई CISF हेड़ कॉस्टरवल मिनिस्ट्रेल का केंडिडिएट इंतिजार कर रहे हैं, उमीद है उनका इंतिजार दिसम्बर के आसपास खतम हो जाएगा, वो लोग अपनी तैयारी अच्छे से रखे, नई तो दोस्तों, CISAC Head Coastal Ministry में आपका नमबर आ जाएगा, दिल्ली पुलिस Head Coastal Ministry के अंदर आपका नमबर आ जाएगा, काफी ज़्याद आपको अवगत करा दिया जाएगा, नोटिफिकेशन के मादम से आपको उसकी अपडेट दे दी जाएगी, तो दोस्तों इस वीडियो का लाइक कीजिएगा, शेर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ में बेल आइकन दबा लीजिएगा, आज की वीडि अंधर इतना, यह फिर मिलते हैं किसे नहीं विडियो, यह किस नहीं अपडेट के सिकिता,